Hello friends, creative Sarita channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही खास है और आप डिजाइन देख रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है और इसको बनाइए अपने बाहर वाले गेट पे ज़रूर लगाइए फ्रेंड्स, और सब पूछेंगे कि कौन इसको बनाया है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इस तोरण पट्टी का वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है, अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं और हमारे प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम तोरण बनाना स्टार्ट करेंगे। तो तोरण बनाने के लिए मैजिक रिंग बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैजिक रिंग को बना लेना है। अब मैजिक रिंग के अंदर देखिए यहाँ पे इसको हम पहले लॉक करेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा धागा खींचेंगे पफ बनाने के लिए। फिर देखिए रिंग के अंदर से धागे को यहाँ पे चार राउंड ऐसे निकालेंगे। यहाँ पे हमने चार राउंड धागा ऐसे निकाल लिया है और इन फंदों को एक साथ बंद करेंगे। बंद करने के बाद एक चेन बनाएंगे और उसी तरीके से फिर हम दूसरा पफ तैयार करेंगे। ये देखिए रिंग के अंदर से चार राउंड धागा ऐसे निकाल के क्रोशिया में लेंगे और यहाँ पे देखिए एक साथ इन फंदों को बंद कर देना है और इसके आगे एक चेन बनाएंगे, फिर हम पफ बनाएंगे। तो यहाँ पे चार राउंड ऐसे धागा निकाल लेंगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स पफ को बनाना है मैजिक रिंग के अंदर। तो इसमें टोटल आठ पफ बनाने हैं और यहाँ पे हमने तीन बनाया है, इसके आगे पांच पफ और बनाएंगे। तो देखिए इसमें हमने आठ पफ बना लिया है। अब मैजिक रिंग का जो धागा है इसको बंद करना है, तो इसको खींच के इसे बंद कर लेंगे और जो धागा है इसको यहाँ पे अच्छे से नोट लगा दीजिएगा ताकि मैजिक रिंग हमारा ना खुले। अब इसके आगे देखिए यहाँ पे एक चेन बनाएंगे और यहाँ पे देखिए जो पफ का फंदा है इसी में ला के इसको बंद कर देंगे। तो यहाँ पे एक लाइन हमने कंप्लीट कर लिया है, इसके आगे दूसरी लाइन बनाएंगे। अब इसके आगे इसको बंद करके यहाँ पे जो हमने एक चेन देखिए बीच में यहाँ पे बनाया है, धागे को इसके अंदर कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे हो गया। फिर इसके आगे हम इसी के फंदे में पफ बनाएंगे। तो उसी तरीके से बनाना है, चार राउंड यहाँ पे धागा निकाल लेना है और इसको बंद करके अब यहाँ पे हम दो चेन बनाएंगे और देखिए फिर इसी के फंदे में यहाँ नीचे देखिए एक ही फंदे में दो पफ तैयार करने हैं।
और इन फंदों को बंद कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक फंदे में हमने दो पफ तैयार किया है और बीच में दो चैन बनाया है। इसी तरीके से एक एक फंदे में दो दो पफ तैयार करने हैं, बीच में दो चैन रहेगा। तो आगे वाले फंदे में देखिए फिर हम दो पफ बनाएंगे, बीच में दो चैन रखेंगे। इसी तरीके से लाइन कंप्लीट करना है। तो इसको गोल बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको बना लिया है, एक फंदे में दो दो पफ। फिर यहाँ से जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था उसके फंदे में लाके इसको बंद कर देंगे। ये देखिए, फिर आगे वाले फंदे में यहाँ पे देखिए धागे को बीच में करना है, फिर हम पफ तैयार करेंगे। एक ही फंदे में दो पफ तैयार करने हैं। ये तीसरी लाइन बना रहे हैं फ्रेंड्स, और यहाँ पे दो चैन बनाएंगे और देखिए फिर इसी के फंदे में दूसरा पफ तैयार करेंगे। ये देखिए एक फंदे में दो पफ हो गया। अब इसके आगे वाले फंदे में देखिए यहाँ पे इसके अंदर एक पफ तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एक पफ हमने तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए दो पफ तैयार करेंगे, फिर उसके आगे वाले फंदे में एक पफ बनाएंगे। इसी तरीके से इस लाइन को कंप्लीट करना है। तो इसको मैं इसे बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब जहाँ से बनाना स्टार्ट किया था उसके फंदे में लाके यहाँ पे इस तरीके से इसको बंद कर देंगे। बंद होने के बाद फिर धागे को आगे की तरफ करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे एक फंदे में दो पफ तैयार करेंगे और ये देखिए हमारा चौथा लाइन है और बीच में दो चैन बनाएंगे। तो यहाँ पे एक फंदे में दो पफ हमने बना लिया है और इसके आगे वाले फंदे में एक पफ तैयार करेंगे। तीसरी लाइन में हमने एक पफ बनाया था बीच में। अब यहाँ पे चौथी लाइन में देखिए दो पफ बनाएंगे। एक देखिए हमने बनाया और इसके आगे वाले फंदे में यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर दूसरा पफ बनाएंगे। तो दो पफ देखिए इसमें हमने बढ़ाया है, ये देखिए दो पफ बढ़ाया है। अब इसके वाले फंदे में दो पफ तैयार करेंगे एक ही फंदे में, जिसमें हम दो चैन बनाते हैं बीच में। और यहाँ पे देखिए दो चैन करके फिर उसी के फंदे में पफ बनाएंगे।
तो इसी तरीके से बनाना है फ्रेंड्स। यहाँ से देखिए लाइन दो दो फंदे का है, दो पफ जिसमें हमने बनाया है, ये देखिए इसमें भी हमने दो दो पफ बनाया है। और यहाँ पे एक पफ हमने बढ़ाया था तीसरी लाइन में, फिर चौथी लाइन में देखिए दो पफ हमने बढ़ाया है। और इसी तरीके से लाइन कंप्लीट करना है। आगे यहाँ पर भी हम दो पफ बढ़ा के फिर एक फंदे में दो पफ बनाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने चौथी लाइन देखिए बना लिया है। अब इसको जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था उसी के फंदे में ला के इसको बंद कर लेंगे। तो इसमें हमने चार लाइन बनाया है। अब यहाँ पे डिज़ाइन को चेंज करना है तो पहले धागे को हम आगे करेंगे चैन के अंदर। यहाँ पे चैन के अंदर बनाने के बाद तीन चैन बनाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स इसी के फंदे में फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसमें देखिए एक चैन और एक डबल क्रोशिया, दो हो गया डबल क्रोशिया। इसके आगे दो चैन बनाएंगे। अब यहाँ पे बनाएंगे एक डबल क्रोशिया। तो पफ के फंदे के ऊपर वाले फंदे में देखिए यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाने हैं। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे एक चैन बनाएंगे। और ये देखिए जो दूसरा पफ है इसके ऊपर वाले फंदे में डबल क्रोशिया बनाएंगे। बीच में एक चैन रहेगा और उसके आगे डबल क्रोशिया बनेगा। तो पफ के ऊपर वाले फंदे में डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इसको बना लेना है। यहाँ पे एक चेन बनाएंगे और फिर बनाएंगे डबल क्रोशिया। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स चार डबल क्रोशिया हमने बनाया है। अब इसके आगे दो चेन बनाएंगे और ये जो लाइन बना है दो दो पफ का, इसी के फंदे में बनाएंगे दो डबल क्रोशिया। एक देखिए हमने बनाया, यहाँ पे एक और बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स बन गया। और इसके आगे बनाना है दो चेन। अब इसके आगे देखिए फ्रेंड्स जो पफ है इसके फंदे में, ऊपर वाले फंदे में एक हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे हमने ये देखिए चार डबल क्रोशिया तैयार किया उसी तरीके से हमें हर लाइन में तैयार करने हैं। और इसको हमें पूरा गोल नहीं बनाना है, इसमें हम आठ पफ छोड़ देंगे। तो इसको इसी तरीके से तैयार कर ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए हमने आठ पफ छोड़ दिया है और इसके दोनों किनारे पे हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं। ये देखिए यहाँ पे दो डबल क्रोशिया है, ये लाइन देखिए है दो दो पफ का, और यहाँ पर भी देखिए दो दो पफ का लाइन है, इसके अंदर हमने दो डबल क्रोशिया बनाया है। और यहाँ पे हमने पहली लाइन तैयार किया है। अब इसकी दूसरी लाइन बनाएंगे तो इसको हमें उल्टा करना है, पलट लेना है। ये देखिए तो तीन चैन यहाँ पे हमने बनाया है। अब जो दो चैन देखिए बनाया था इसमें हम बनाएंगे दो डबल क्रोशिया।
दो डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब यहाँ पे हम बनाएंगे दो चैन। अब देखिए इसके आगे वाले फंदे में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया और यहाँ पे एक चैन, फिर उसके आगे वाले फंदे में एक डबल क्रोशिया और एक चैन, फिर आगे वाले फंदे में देखिए दो डबल क्रोशिया। पहली लाइन में हमने चार डबल क्रोशिया बनाया था और दूसरी वाली लाइन में देखिए हमने तीन डबल क्रोशिया बनाया है। तो ये देखिए लाइन जो है घट रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके आगे दो चैन करके हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो डबल क्रोशिया का जो जाली बनेगा ये बढ़ रहा है और जो सिंगल क्रोशिया का जाली है वो देखिए घट रहा है। इसी तरीके से बनेगा। और यहाँ पे बनाएंगे दो चैन, फिर देखिए जाली के सिंगल जाली के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाने हैं, बीच में एक चैन रहेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इसी तरीके से इसको बनाना है। देखिए घटाते हुए बनाएंगे और इसको हम बढ़ाते हुए बनाएंगे। तो आगे हम इसको बना ले रहे हैं इसी तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स दूसरा लाइन हमने कंप्लीट कर लिया है। लास्ट में देखिए इसके फंदे में डबल क्रोशिया बना के फिर यहाँ पे तीन चैन बना के फिर इसको हम पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो हमने दो चैन बनाया था इसमें बनाएंगे दो डबल क्रोशिया और इसके आगे दो चैन बनाएंगे। अब इसके आगे देखिए सिंगल वाली जाली में बनाएंगे एक डबल क्रोशिया, फिर बीच में एक चैन, फिर आगे वाले फंदे में डबल क्रोशिया। ये देखिए दो डबल क्रोशिया इसमें बन चुका है। फिर दो चैन बनाएंगे। अब यहाँ पे देखिए डबल क्रोशिया वाला जाली है जो इसमें बढ़ रहा है, एक चैन करके फिर बीच वाले फंदे में दो डबल क्रोशिया और यहाँ पे एक चैन बनाएंगे बीच में, फिर उसके आगे वाले फंदे में दो डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे देखिए दो चैन करके फिर यहाँ पे एक एक डबल क्रोशिया बनाने हैं एक एक फंदे में। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये घट रहा है और ये बढ़ रहा है, इसी तरीके से बनाना है इसको। तो यहाँ पे हमने तीसरा लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे तीन चैन हमने बना लिया है, इसको हम पलट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको पलट लेना है। अब यहाँ पे बनाएंगे दो डबल क्रोशिया एक ही फंदे में। अब यहाँ पे दो चैन बनाएंगे, अब देखिए सिंगल क्रोशिया का जो जाली है, ये देखिए हम लास्ट तक इसको हमने बना लिया है। यहाँ पे देखिए एक हमने बनाया, फिर इसके आगे दो चैन बनाएंगे। अब डबल क्रोशिया का जाली तैयार करेंगे तो एक फंदे में दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, बीच में एक चैन बनेगा। सिर्फ स्टार्टिंग में हम दो चैन बनाते हैं, उसके बाद बीच में एक चैन बनाते हैं। इसी तरीके से इसको मैं बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ये डबल क्रोशिया का जाली है। अब यहाँ पे दो चैन बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया का जाली देखिए लास्ट तक बन गया है, लास्ट में एक रहेगा। फिर दो चैन करके फिर आगे देखिए इसको बनाएंगे दो दो डबल क्रोशिया। तो इसी तरीके से लाइन को कंप्लीट करना है फ्रेंड्स। ये देखिए सिंगल क्रोशिया का जाली घट चुका है और डबल क्रोशिया का जाली अभी बढ़ रहा है। तो चौथा लाइन हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अब इसके आगे पांचवा लाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे तीन चेन करके इसको टर्न करना है। अब यहाँ पे बनाएंगे दो डबल क्रोशिया एक ही फंदे में। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए जो सिंगल क्रोशिया का जाली है हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। अब इसके आगे दो चेन करके हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक ही फंदे में। देखिए एक चेन बनाएंगे, फिर उसके आगे वाले फंदे में दो डबल क्रोशिया। इसी तरीके से इसको बना लेना है। तो आगे तक मैं बना ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लास्ट तक बनाने के बाद दो चेन करके फिर आगे वाले डबल क्रोशिया की जाली में बनाएंगे डबल क्रोशिया। तो इसी तरीके से पांचवा लाइन हमें कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रेंड्स ये जाली हमारा बढ़ रहा है। तो पांचवा लाइन हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हमें डिजाइन को चेंज कर देना है। तो यहाँ पे हमने तीन चेन बना के इसको पलट लेना है। अब यहाँ पे देखिए जिसमें हम डबल क्रोशिया बनाते थे उसी में हम बनाएंगे दो सिंगल क्रोशिया। ये देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे, उसके फिर इसी के फंदे में फिर हम बनाएंगे दो डबल क्रोशिया।
ये देखिए बन गया है। अब देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमें लपेटना है क्रोशिया में। एक बार देखिए हमने लपेटा, ये देखिए दो, तीन और ये देखिए चार, ऐसे चार बार हमें क्रोशिया में लपेटना है धागे को। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो हमने डबल क्रोशिया देखिए बनाया है एक ही फंदे में, एक और दो छोड़ के तीसरे वाले फंदे में, इसी के बीच वाले फंदे से देखिए यहाँ से धागे को ऐसे निकालेंगे और दो दो फंदा इसको बंद करना है। ये देखिए दो धागा बंद करके फिर दो धागा बंद करेंगे, यहाँ पे दो धागा बंद करना है, लास्ट में दो धागा बंद कर लेना है। ये देखिए एक डिजाइन बन गया। अब इसके आगे दूसरा डिजाइन बनाएंगे, फिर वैसे ही चार राउंड से क्रोशिया में लपेटेंगे और देखिए यहाँ से इसके फंदे में बीच वाले फंदे से धागे को निकालते हुए दो दो धागा इसको बंद करते हुए इसको बनाना है। लास्ट में दो धागा है इसको बंद करेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इस डिजाइन को बनाना है, बहुत ही सिंपल है। इस तरीके से चार राउंड इसे धागा क्रोशिया में लपेट के और दो दो धागा इसको बंद करते हुए इसको बनाना है। तो इसी तरीके से बनाना है फ्रेंड्स। और इसमें हम चौदह डिजाइन बनाएंगे, तो इसको गोल बनाना है इस तरीके से। तो इसको मैं बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसमें चौदह डिजाइन बनाया है। अब इसको हम लॉक करेंगे। स्टार्टिंग में हमने दो डबल क्रोशिया छोड़ा था, यहाँ पर भी दो डबल क्रोशिया छोड़ के फिर बीच वाले फंदे में यहाँ पे जो हमने दो चैन बनाया था इसी के फंदे में लाके दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और इसके बीच में तीन चैन बनाएंगे और उसके आगे बनाएंगे दो सिंगल क्रोशिया। तो यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद चार राउंड ऐसे फिर हम धागे को क्रोशिया में लपेटेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से लपेटना है और यहाँ पे दो फंदा छोड़ेंगे। ये देखिए दो फंदा में छोड़ के तीसरे वाले फंदे में यहाँ से धागे को निकालते हुए दो दो धागा बंद करेंगे। ये देखिए बन गया। इसी तरीके से इसको बनाना है। तो जैसे देखिए यहाँ पे हमने इसको बनाया उसी तरीके से हमें यहाँ पे बना लेना है आगे तक। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने इसको बना लिया है और इसमें पांच डिजाइन बना है। अब इसके आगे हम इसको पलटेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने तीन चेन बना लिया है। अब इसको पलट लेना है। अब यहाँ पे देखिए जो तीन चेन देखिए हमने बनाया था उसी के फंदे में लाके इसको बंद करेंगे। इस तरीके से बंद करके फिर धागा हम लेंगे क्रोशिया में और यहाँ पे देखिए पफ बनाएंगे। फर्स्ट वाले फंदे में से तीन राउंड धागा में निकालते हुए पफ बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स एक पफ हमने तैयार कर लिया। फिर उसके आगे वाले फंदे में फिर यहाँ पर भी हमें पफ बनाना है तीन राउंड का।
और उसी तरीके से फिर आगे वाले फंदे में बनाएंगे। तो एक एक फंदे में एक एक पफ बनेगा। इसी तरीके से फ्रेंड्स इसमें एक एक फंदे में एक एक पफ तैयार करने हैं और आगे इसको गोल बना लेना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने इसको देखिए गोल बना लिया है। अब यहाँ पे जो हमने तीन चेन बनाया था इसी के फंदे में लॉक करना है। ये देखिए यहाँ पे इसके फंदे में इस तरीके से लॉक करके फिर आगे देखिए क्रोशिया में धागा ऐसे लेना है। फिर यहाँ पे देखिए इसका जो फर्स्ट वाला फंदा है इसके अंदर से तीन राउंड धागा निकालते हुए पफ बनाएंगे और इसको भी ऐसे ही गोल बना लेंगे। तो आगे हमें सभी डिजाइन के अंदर गोल बना लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने पांचों डिजाइन के अंदर ये पफ तैयार कर लिया है और यहाँ लास्ट में देखिए हमने धागे को यहाँ पे लाके कट कर दिया है। अब यहाँ पे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो धागा हमने ले लिया है और जो सिंगल क्रोशिया का जाली है इसी में हम पफ तैयार करेंगे। तो नीचे से देखिए ये जो पफ का फंदा है फर्स्ट वाला, इसी में से पहले हम धागे को यहाँ पे देखिए हमने नोट लगा लिया है ताकि धागा हमारा ना खुले और इसको लॉक करके फिर यहाँ पे देखिए धागे को हम खींचेंगे। थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं खींचना, थोड़ा सा ही खींचना है। और इसके अंदर से दो धागा हम निकालेंगे। ये देखिए फिर आगे वाले फंदे में से दो धागा निकालना है और उसी तरीके से फिर आगे वाले फंदे में से दो धागा निकालेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स उसके आगे वाले फंदे से फिर दो धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। और यहाँ पे देखिए जिसमें हमने एक फंदे में दो डबल क्रोशिया बनाया था उसी के फंदे में से भी हमें धागा निकालना है। यहाँ से देखिए दो राउंड यहाँ से धागा निकालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें पांच पफ तैयार होगा। ये जो ग्रीन से हमने पफ निकाला है तो इसमें पांच पफ बनेगा। और एक पफ हमने बंद करते हुए यहाँ पे देखिए एक चैन बनाएंगे बीच में, दूसरा पफ बंद करेंगे, फिर यहाँ पर भी हमें एक चैन बनाना है। ये देखिए इस तरीके से इसको बंद करेंगे और एक चैन बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने पांच पफ तैयार कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से ये बनेगा। अब इसके आगे वाले फंदे में देखिए फिर पफ को तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसके फंदे में डालेंगे और नीचे देखिए ये जो जाली है यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसमें से क्रोशिया को निकालेंगे और पहले धागे को लॉक करेंगे। अब यहाँ पे हम दो राउंड ऐसे धागा निकालेंगे इस जाली के अंदर से।
अब दूसरा पफ हम निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, जो दूसरा पफ है यहाँ पे देखिए इसके अंदर डालेंगे क्रोशिया को और जो जाली है देखिए यहाँ से ऐसे निकाल लेंगे। यहाँ से निकालते हुए दो राउंड धागा निकालेंगे हम। और यहाँ पे देखिए तीसरा पफ बनाएंगे तो उसी तरीके से जाली के अंदर से हमें धागे को निकालना है और लास्ट में देखिए यहाँ से भी धागे को निकाल लेना है। अब इसको बंद करेंगे तो बंद करके यहाँ पे बीच में एक चेन बनाएंगे। तो लास्ट तक इसको बना लेना है। ये देखिए अब इसमें चार पफ बना है तो यहाँ पे घटाते हुए इसको बनाना है। अब यहाँ पे देखिए इसके वाले फर्स्ट वाले फंदे में और जाली में पहले धागे को लॉक करना है। लॉक करके फिर यहाँ पे हम दो राउंड धागा निकालेंगे इसके अंदर से। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसके फंदे में पहले डालेंगे पफ के फंदे में, उसके बाद देखिए जाली के फंदे में डालना है क्रोशिया को। यहाँ से भी हमें दो राउंड इसे धागा निकाल लेना है। तो उसी तरीके से निकालना है। देखिए जाली के अंदर से और पफ के अंदर से भी दो राउंड धागा यहाँ से निकाल लेंगे। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से बंद करना है। बंद करने के बाद बीच में एक चेन रहेगा और ये देखिए तीन पफ बन चुका है। अब इसके आगे फिर देखिए फर्स्ट वाले पहले पफ के फंदे में डालेंगे और जाली के अंदर से धागे को यहाँ पे लॉक करेंगे और फिर उसी के फंदे में से दो राउंड धागा निकालेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आगे वाले फंदे में से और जाली के अंदर से भी हमें धागा निकाल लेना है और इसको बंद कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो पफ बना है। अब लास्ट में यहाँ पे एक पफ बनाएंगे। पहले तो देखिए लॉक करेंगे धागे को जाली के अंदर और पफ के अंदर और फिर बनाएंगे दो राउंड ऐसे धागा निकाल के फिर इसको लॉक करेंगे। ये देखिए दो राउंड हो गया है। अब लॉक इसको कहाँ करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया है चार, बीच में तीन चेन बनाया था उसी के बीच में बंद करना है। ये देखिए यहाँ से बीच वाले फंदे से हम धागे को निकालेंगे और इस पफ को बंद कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमारा डिजाइन बन गया है। अब इसके आगे बनाएंगे तीन चेन। तीन चेन करके धागे को नीचे लाना है। दूसरा डिजाइन बनाएंगे दूसरे जाली में, तो धागे को इस तरीके से निकालेंगे। ये देखिए इसके फंदे में ला के इसको बंद करेंगे और यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो किनारे पे हमने दो चैन बनाया है उसी के फंदे में इसको हम धागे को बंद करते हुए नीचे की तरफ ले जा रहे हैं, तीन तीन चैन करके। तो इसको लास्ट तक यहाँ पे बनाना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट का फंदा है, इसमें भी इसको लॉक हम लॉक कर लेंगे। तो धागा हमारा नीचे की तरफ हो गया है, ये देखिए, और डिज़ाइन देखिए हमारा बन गया है। अब इसी तरीके से हम दूसरा डिज़ाइन बनाएंगे। अभी देखिए जो दूसरा जाली है इसमें हमें धागे को आगे की साइड करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पहले हम दो राउंड धागा निकालेंगे यहाँ से, फिर उसके आगे वाले फंदे में से, पफ के फंदे में से निकालना है और जाली में से भी दो राउंड धागा ऐसे निकाल लेंगे। फिर आगे वाले फंदे में से दो राउंड धागा निकालेंगे। इसी तरीके से यहाँ से पांच पफ बनाएंगे। अब यहाँ पे पफ को बंद करना है, बंद करके बीच में एक चैन बनाना है। तो इसी तरीके से सारे पफ को बंद कर लेंगे। तो आगे इसी तरीके से बनाना है फ्रेंड्स। देखिए जो फर्स्ट डिज़ाइन हमने बना के दिखाया उसी तरीके से हमें सारे डिज़ाइन को तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो सिंगल जाली है इसी में हमें तैयार करना है, तो इसको घटाते हुए हम पफ को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने पांच डिज़ाइन बना लिया है। अब ये ऊपर का डिज़ाइन बनाएंगे। पहले तो देखिए हम किनारे से फंदे में इसको लॉक कर ले रहे हैं। यहाँ से देखिए हमें धागे को लॉक करना है। अब पफ के फंदे में ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके अंदर लॉक लॉक करना है। लॉक करने के बाद तीन चेन बनाएंगे। ये देखिए तीन चेन बनाना है। फिर इसका जो फर्स्ट वाला देखिए चेन है नीचे का, उसके फंदे में से धागे को निकालेंगे, दो का एक करना है, देखिए इस तरीके से। फिर नेक्स्ट वाले पफ के फंदे में यहाँ पे लॉक करना है, फिर तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पे देखिए नीचे वाले फंदे में से धागे को निकालते हुए दो का एक करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और फिर नेक्स्ट वाले पफ के फंदे में से लॉक करना है, फिर यहाँ पे तीन चेन बनाएंगे। सिंपल सी डिजाइन है, आप इसे आसानी से बना सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बनेगा। तो आगे इसी तरीके से हमें बनाना है। तो इसको देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैं सारे डिजाइन में से बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने डिज़ाइन बना के कंप्लीट कर लिया है और देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब इसके अंदर हम फूल को लगाएंगे तो फूल का डिज़ाइन भी हम बनाना बताएंगे। तो आगे चलिए फ्रेंड्स, हम फूल को तैयार करते हैं। फूल तैयार करने के लिए हमने यहाँ पे देखिए तीस चैन बनाया है। तीस चैन में हम फूल को तैयार करेंगे। इसके फर्स्ट वाले चैन में देखिए सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पे देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। फिर इसके आगे हम दो चैन बनाएंगे। दो चैन करके फिर यहाँ पे धागा लेंगे क्रोशिया में। देखिए एक दो फंदा छोड़ के तीसरे वाले फंदे में डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए डबल क्रोशिया बनाने के बाद चार चैन बनाना है और फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे उसी वाले फंदे में जिसमें हमने अभी डबल क्रोशिया बनाया। ये देखिए अब यहाँ पे फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे तो एक और दो फंदा छोड़ के तीसरे वाले फंदे में डबल क्रोशिया बनाने हैं और इसके आगे हम बनाएंगे चार चेन, फिर उसी वाले फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से लाइन हमें कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने लाइन कंप्लीट कर लिया है और लास्ट में दो चेन बनाएंगे और देखिए यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया रहेगा, इसी के फंदे में लाके इसको बंद करना है और धागे को यहाँ पे कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से ये डिजाइन रहेगा। ये देखिए अब इसके अंदर हम बनाएंगे पंखुड़ी। तो यहाँ पे देखिए हमने पिंक धागा लिया है। पहले तो धागे में एक नोट लगाएंगे और फंदे के अंदर यहाँ पे देखिए लॉक करना है। लॉक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, जहाँ हमने चार चेन बनाया था उसी के फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया। ये देखिए एक डबल क्रोशिया और यहाँ पे देखिए दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया, इसी तरीके से बनाना है फ्रेंड्स। तो इसमें हम आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने आठ डबल क्रोशिया बना लिया है। धागा में चेंज करना है। तो पहले देखिए धागे में एक नोट लगाएंगे। अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले फंदे में पहले क्रोशिया को डालेंगे और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जो हमने दो डबल क्रोशिया बनाया है उसी के बीच वाले फंदे में से इसको लॉक करेंगे ये देखिए पहले इसे फंदे में डालेंगे और इसको लॉक करना है, बंद कर लेंगे। फिर हम बनाएंगे डबल क्रोशिया। यहाँ पे देखिए जो चार चेन हमने बनाया था उसी के फंदे में बनाना है डबल क्रोशिया। और यहाँ पे जो धागा है पिंक, इसको भी साथ में लेके चलना है। तो इसके अंदर आठ डबल क्रोशिया बना ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने आठ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब यहाँ पे धागा हम चेंज करेंगे। पहले देखिए बीच वाले फंदे में इसे डालेंगे और धागा चेंज करते हुए इसको निकालेंगे। पहले फंदे में इसे डालेंगे और यहाँ पे बनाएंगे आठ डबल क्रोशिया। तो जैसे हमने देखिए दो पंखुड़ी बनाया है उसी तरीके से हमें सारे पंखुड़ी बनाने हैं और धागा भी हमें आगे की तरफ लेना है। ये देखिए इसी तरीके से इसको हम बना ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे सारे पंखुड़ी तैयार कर ली हैं दोनों कलर से। तो देखिए फ्रेंड्स ये दूसरा हमने फूल तैयार किया। दो किस्म का इसमें हमें फूल तैयार करना है। एक हम डोर में लटकाएंगे और एक हम तोरण में लगाएंगे। तो जो डोर में हम लगाएंगे उसमें देखिए हमने ग्रीन धागा लगाया है। तो इसमें देखिए बीच में हम दो दो डबल क्रोशिया बनाए हैं, जिसमें हमने दो चैन नीचे छोड़ा था। तो इसी तरीके से हमें दो दो डबल क्रोशिया इसमें लास्ट तक बना लेना है। अब इसको देखिए मैं सील के दिखा दे रही हूँ किस तरीके से गुलाब को तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसको इस तरीके से लेना है। जो सीधा साइड है वो अंदर रहेगा। ये देखिए पहले वाली पंखुड़ी को मोड़ना है और इसी तरीके से ऐसे मोड़ते हुए इसको घुमाएंगे हम। ये देखिए इस तरीके से इसको गोल करना है। अब यहाँ पे मैं इसको उल्टा कर ले रही हूँ। इस तरीके से इसको देखिए घुमाते हुए गोल बना लेंगे और ये गुलाब का फूल बन जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से इसको बनाना है। तो देखिए सीधा करके यहाँ पे फूल हमारा तैयार हो गया है। तो इसको सुई धागे की मदद से सिल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने सुई धागा ले लिया है। अब इसको हम सिल ले रहे हैं। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर की तरफ से हमें सिलाई करना है ताकि जो हमारा पंखुड़ी है एक भी ना निकले। तो इसको मैं सिल ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये गुलाब का फूल रेडी हो गया है। अब इसको हम तोरण में लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं दूसरा गुलाब का फूल बता दे रही हूँ फ्रेंड्स किस तरीके से लपेटना है। जो उल्टा तरफ है देखिए ये सीधा है, इसको ऊपर की तरफ करना है और जो उल्टा है उसको हम अंदर की तरफ करेंगे। ये देखिए इस तरीके से घुमाते हुए इसको भी गोल कर लेंगे।
और सुई धागे की मदद से हम इसको सील लेंगे। जैसे हमने फर्स्ट वाला गुलाब बनाया उसी तरीके से इसको भी बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक गुलाब देखिए बन गया। अब यहाँ पे इसको हम लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे जो हमने गोला बनाया है डिजाइन देखिए, इसी के बीच में फंदे में हमें इसको सिलाई करना है यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, सुई धागे की मदद से यहाँ पे मैं इसको सिल ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको लगा लिया है। अब यहाँ पे उल्टा करके इसको अच्छे से नोट लगा देंगे ताकि धागा हमारा ना निकले। और फिर यहाँ पे धागे को कट करना है। तो इसी तरीके से हमें सारे गुलाब के फूल लगा लेने हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे गुलाब के फूल इसमें लगा लिए हैं। तो इसमें देखिए छः गुलाब का फूल लगा है, एक तोरण में छः गुलाब के फूल हमने लगाए हैं। इसी तरीके से हमें दो पार्ट तैयार करना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लटकन वाला हमने गुलाब का फूल लगा लिया है। और इसमें देखिए हमने पफ तैयार किया है। तो पफ आप अपने हिसाब से तैयार कर लें। जितना बड़ा आप डोर तैयार करना चाहें फ्रेंड्स, उतना बड़ा आप डोर बना लें और उसमें फिर गुलाब का फूल इसको जोड़ लें। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको अब हम तोरण में लगाना बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक पार्ट इस तरीके से रखना है। अब यहाँ पे हम दूसरा पार्ट रखेंगे। तो पट्टी के हिसाब से आपको इसको बनाना है फ्रेंड्स। बीच में थोड़ा सा स्पेस हमने देखिए रखा है, इसमें हम लटकन लगाएंगे और यहाँ पे हम तीन लटकन लगाएंगे। इसमें बीच में का जो रहेगा वो बड़ा रहेगा और किनारे का सेम रहेगा। और यहाँ पे देखिए किनारे पे हम दो लटकन लगाएंगे, एक बड़ा रहेगा और दूसरा छोटा रहेगा। ये देखिए इस तरीके से दोनों के किनारे पे हमें इसी तरीके से लगा लेना है। और सुई धागे की मदद से हमने इसमें नोट लगा लिया है फ्रेंड्स। बहुत ही बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसीलिए हमने नोट लगाना नहीं बताया, वो बहुत ही सिंपल होता है। आप इसको बना लेंगे। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.